नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी ने जारी किया नोटिस। जेएसएससी के नाम से फर्जी वेबसाइट बनाकर फैलाई जा रही भ्रामक जानकारी। राज्य में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति के लिए अधिकृत आयोग झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की फर्जी वेबसाइट बना ली गई है। आयोग इस फर्जी वेबसाइट से परेशान है। इस फर्जी वेबसाइट का मामला संज्ञान में आने के बाद आयोग ने इसकी जानकारी देते हुए अभ्यर्थियों एवं नागरिकों को सतर्क किया है। यह फर्जी website J H R P S S C dot in है, जिसे खोलने पर आयोग की हूबहू वेबसाइट खुल जाती है। हालांकि उसमें सूचनाएं पुरानी होती है। आयोग के अनुसार ऐसी सूचना मिली है कि असामाजिक तत्वों द्वारा आयोग का फर्जी एवं नाम बदलकर वेबसाइट बनाकर उसके माध्यम से विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं से संबंधित भ्रामक सूचनाओं एवं विज्ञापन का प्रकाशन किया जा रहा है। साथ ही ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने संबंधी कार्रवाई भी की जा रही है। आयोग ने कहा है कि विभिन्न परीक्षा संबंधी सूचनाएं आयोग की एकमात्र अधिकृत website J S S C dot N I C dot in है, जिसके माध्यम से ही कोई भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं या ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आयोग ने यह भी कहा है कि किसी प्रकार की धोखाधड़ी का शिकार होने पर संबंधित व्यक्ति स्वयं जिम्मेदार होगा। मौसम विभाग ने नए साल के लिए मौसम अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के वैज्ञानिकों ने बताया है कि झारखंड में अगले दो दिन तक न्यूनतम तापमान में किसी बड़े बदलाव के संकेत नहीं है, लेकिन राजधानी रांची में एक जनवरी 2023 को नए साल के दिन आसमान में बादल छाए रहेंगे। वहीं नए साल में न्यूनतम तापमान दो से तीन डिग्री तक का इजाफा हो सकता है। राज्य के पूर्वी भाग में तीन दिन के दौरान कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज का कोहरा छाया रह सकता है। वहीं दो जनवरी 2023 तक प्रदेश के किसी भी जिले में बारिश के कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं। हेमंत सरकार के तीन साल पर झारखंड को 890 करोड़ की सौगात। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने तीन साल का कार्यकाल पूरा कर लिया है। इस अवसर पर गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में आयोजित विशेष कार्यक्रम में प्रदेश की जनता को 890 करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात दी। बता दें, किसानों के खाते में 232 करोड़ रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर किए गए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस अवसर पर विश्वास जताया है कि प्रदेश जल्द ही तरक्की करेगा। हेमंत सोरेन ने सूखा राहत योजना को ऐतिहासिक कदम बताया। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कई बार सूखा पड़ा, लेकिन जिस तरह से उनकी सरकार ने किसानों को समय रहते राहत दी, आज तक किसी सरकार ने ऐसा नहीं किया। सीएम ने कहा है कि सूखा राहत योजना के तहत छः लाख चौंसठ हजार किसानों के बैंक अकाउंट में दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए आज ट्रांसफर किए गए हैं। वहीं श्री सोरेन ने कहा है कि किशोरी समृद्धि योजना का लाभ पाँच सौ बावन बच्चों को मिला है।
खेल खिलाड़ियों को बढ़ावा देने में सहायक होगा जोहार खिलाड़ी पोर्टल। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरकार के तीन साल पूरे होने के उपलक्ष्य पर खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए जहां जोहार खिलाड़ी पोर्टल की शुरुआत की, वहीं राज्य की प्रमुख योजनाओं की सतत निगरानी के लिए जोहार परियोजना पोर्टल भी लॉन्च किया। यह पोर्टल खेल संस्कृति के विकास एवं जमीनी स्तर पर खिलाड़ियों की पहचान में सहायक होगा। बता दें, पोर्टल के जरिए खिलाड़ी और खेल से जुड़े लोगों का डेटा संग्रह किया जा सकेगा, जिससे खेल को और बढ़ावा दिया जा सकेगा। इस पोर्टल से खेल और खिलाड़ियों से संबंधित सभी विषयों को एक स्थान पर लाया जा सकेगा, जिससे खेल को इकोसिस्टम को पूर्णतः पेपरलेस बनाया जा सकेगा। पोर्टल का मुख्य उद्देश्य सभी खिलाड़ियों का डिजिटल डेटाबेस उपलब्ध कराना है। राज्य सरकार का प्रयास, झारखंड में भी होगा वर्ल्ड कप का आयोजन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हॉकी नेशनल टीम में झारखंड के पाँच से सात खिलाड़ी टीम का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, लेकिन यह विडंबना है कि हॉकी वर्ल्ड कप का मैच हमारे राज्य में नहीं हो पा रहा। राज्य सरकार का प्रयास है कि आने वाले दिनों में झारखंड में भी वर्ल्ड कप के मैच कराए जाएँ। हमारी सरकार राज्य में खेल का एक अलग लेवल तैयार करने में लगी है। राज्य के गांव-गांव और शहर-शहर में हम खेल का अलग ट्रैक बनाने में जुटे हैं। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने फाइनल मुकाबले के पुरुष वर्ग एवं महिला वर्ग के विजेता एवं उप विजेता खिलाड़ियों को अपनी ओर से बधाई एवं उनके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएँ भी दी। बता दें, इसी अवसर पर मुख्यमंत्री ने राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल कप प्रतियोगिता 2022 में विजेता एवं उप विजेता टीमों के खिलाड़ियों, प्रशिक्षकों तथा टीम मैनेजमेंट से जुड़े लोगों को पुरस्कृत किया। दीपक प्रकाश ने सरकार के खिलाफ 16 पेज का आरोप पत्र जारी किया। हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली महागठबंधन झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस राष्ट्रीय जनता दल गठबंधन सरकार ने तीन साल पूरे कर लिए हैं। इस अवसर पर राज्य सचिवालय प्रोजेक्ट भवन में एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया। इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने उपलब्धियां गिनाई। बता दें, इससे पहले मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ 16 पन्ने का आरोप पत्र हेमंत सरकार के तीन साल आकंठ भ्रष्टाचार जारी कर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनके सरकार पर गंभीर आरोप लगाए। झारखंड प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने गुरुवार को पार्टी मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री कन्विक्शन रेट पर ध्यान नहीं देकर परफॉर्मेंस रेट पर ध्यान देते तो राज्य का ज़्यादा भला होता। किसान विरोधी और आदिवासी दलित विरोधी सरकार बीजेपी। राज्यसभा सांसद ने हेमंत सोरेन सरकार को किसान विरोधी भी करार दिया है। उन्होंने कहा है कि भाजपा सरकार की महत्वाकांक्षी कृषि आशीर्वाद योजना को बंद कर दिया गया। कृषि, पशुपालन एवं गव्य विकास विभाग में छिहत्तर स्कीम है, इसमें से तिरपन स्कीम पर खर्च शून्य है। विभाग को सत्रह हजार चौवन पॉइंट पाँच छः करोड़ रुपए का आवंटन मिला। खर्च मात्र तेरह पॉइंट पाँच चार करोड़ रुपए हुए। वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में कृषि और किसानों के विकास के लिए बनी एक दर्जन से अधिक योजनाएँ फाइलों में ही दबी रह गई। वहीं गिरिडीह जिले में भ्रष्टाचार से तंग आकर एक किसान ने आत्महत्या भी किया। वहीं श्री प्रकाश ने कहा है कि इस सरकार ने ट्राइबल एडवाइजरी कमेटी को विवादित बनाया। निकाय चुनाव में मेयर सीट के आरक्षण को लेकर आदिवासी और दलितों को लड़ाया। आदिवासियों के लिए आरक्षित औद्योगिक भूमि को सीएम ने पत्नी के नाम से आवंटित कराया। गढ़वा में बच्चों का शिकार कर रहा तेंदुआ आदमखोर घोषित। गढ़वा जिले के विभिन्न क्षेत्रों में बच्चों का शिकार कर रहे तेंदुआ को आधिकारिक रूप से आदमखोर घोषित कर दिया गया है। आदमखोर घोषित करने के बाद अब तेंदुआ को मारने के लिए शूटर भी बुलाई जा रही है। इसके लिए हैदराबाद से चर्चित जंगली जानवरों के शूटर नवाब शपथ अली खान से संपर्क किया गया है। बताया गया है कि एक सप्ताह के अंदर वो गढ़वा आ सकते हैं। दक्षिणी वन प्रमंडल पदाधिकारी शशि कुमार ने प्रधान मुख्य वन संरक्षण वन्य प्रणाली सह मुख्य वन्य प्रणाली प्रतिपालक Ranchi को इसको लेकर पत्र लिखा। पत्र में श्री कुमार ने कहा है कि लोगों को मारने वाला तेंदुआ वयस्क है, उसे केज, जाल आदि लगाने एवं कैमरा ट्रैप एवं ड्रोन का इस्तेमाल करने के बाद भी पकड़ने में सफलता नहीं मिल पा रही है। नए साल में खूंटी के लतरातू डैम घूमिए, सीएम भी इसके मुरीद। खूंटी जिला अंतर्गत कारा प्रखंड की डुमरगढ़ी पंचायत में प्राकृतिक छटा बिखेरती लतरातू डैम सह साई रिपोर्ट पार्क पिकनिक मनाने वालों के लिए काफ़ी पसंदीदा जगह बन गया है। बता दें, यहाँ विदेशी पक्षियों का भी समय समय पर आगमन होता है। ऊंचे ऊंचे पहाड़ और जंगलों से घिरे लतरातू डैम की प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लेने सालों भर पर्यटक लतरातू डैम पहुंचते हैं। बता दें कि पिछले दिनों झारखंड के सियासी हलचल के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत कुल इकतालीस विधायक भी इस डैम का लुत्फ उठा चुके हैं। गिरिडीह बोकारो बॉर्डर जंगल में इनामी नक्सली समर को पुलिस ने घेरा। गिरिडीह बोकारो बॉर्डर एरिया स्थित इटवा बेड़ा जंगल में इनामी नक्सली समर दा उर्फ अनमोल के पुलिस के घेराबंदी में फंस जाने की खबर है। सूत्रों के अनुसार इटवा बेड़ा जंगल में इनामी नक्सली पिछले एक सप्ताह से शरण लिए हुए हैं। इसकी सूचना सीआरपीएफ और जिला पुलिस को मिलने के बाद मंगलवार की रात से ही पुलिस ने घेराबंदी कर दी है। पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ में एक नक्सली ढेर। नक्सलियों के खिलाफ पुलिस लगातार सर्च अभियान चला रही है। सर्च अभियान के दौरान लोहरदगा जिले के बगड़ू थाना क्षेत्र स्थित कोरगो गांव में सुबह पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। रीजनल कमांडर रविंद्र गांझू के दस्ते के साथ हुई मुठभेड़ में पुलिस ने पाँच लाख के इनामी दो नक्सलियों को पकड़ लिया। पुलिस ने इसके पास से हथियार भी बरामद किए हैं। बता दें, पकड़े गए दोनों नक्सलियों में से एक की गोली लगने से मौत हो गई है। पकड़े गए और मारे गए दोनों नक्सली भाकपा माओवादी संगठन के सब जोनल कमांडर हैं।
जैन तीर्थ स्थली पारसनाथ में तैनात किए गए होमगार्ड जवान। जैन तीर्थ स्थली पारसनाथ व मधुबन क्षेत्र में सुरक्षा और विधि व्यवस्था की निगरानी समेत मांस मंदिरा पर पूर्णतः रोक लगाने को जिला प्रशासन की ओर से होमगार्ड की जवान तैनात की गई। गुरुवार को 25 जवान तैनात किए गए हैं। बता दें, होमगार्ड जवान पारसनाथ और मधुबन में आने वाले लोगों पर पैनी नजर रख रहे हैं। मांस और मंदिरा लाने व सेवन करने वालों को चिन्हित कर उन पर कड़ी कार्रवाई किए जाने का निर्देश है। डीडी नमन प्रियेश लकड़ा ने दो दिन पहले ही तैनात का निर्देश दिया था। होमगार्ड जवानों को डुमरी अनुमंडल पदाधिकारी व अंचलाधिकारी की ओर से निर्देश जारी किया गया है। कोल अधिकारी के आवास भत्ता भुगतान का गाइडलाइन जारी। कोल इंडिया मकान किराया भत्ता नियम 2010 के मौजूदा प्रावधान को संशोधित किया है। इससे संबंधित गाइडलाइन कोल इंडिया प्रबंधन ने जारी कर दी है। नियम में बोर्ड व बोर्ड लेवल के नीचे अधिकारियों को शामिल किया गया। गाइडलाइन के तहत कहा गया है कि अधिकारी यदि वे अस्थायी रूप से अतिथि गृहों व कंपनी द्वारा प्रदान किए गए ट्रांजिट आवास में रहते हैं तो उन्हें नए स्थान पर नियुक्ति, स्थानांतरण, पोस्टिंग के लिए भुगतान किया जा सकता है, बशर्ते कि वे निम्नलिखित शर्तों को पूरा करते हो जिनमें अधिकारी ने अपने हक के आवास के लिए आवेदन किए हो। गोड्डा के सड़सठ हजार किसानों के खाते में भेजे जाएंगे पैंतीस सौ रुपये। हेमंत सरकार के तीसरी वर्षगांठ पर गोड्डा जिले के सड़सठ हजार किसानों के खाते में पैंतीस पैंतीस सौ रुपये सरकार के द्वारा गुरुवार को डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफर किया गया। इसके लिए कृषि विभाग की ओर से किसान परिवार का डेटाबेस तैयार कर लिया गया। इसकी प्रशासनिक स्वीकृति भी उपायुक्त स्तर से मिल गई। सुखाड़ की त्रासदी झेल रहे किसानों को राहत देने के लिए हेमंत सरकार की ओर से बड़ी सौगात है। बता दें कि राज्य सरकार की ओर से किसानों के हित में कई कल्याणकारी योजनाएं भी चलाई जा रही है। सरकार कृषि सेक्टर को प्राथमिक सूची में शामिल किया है। वहीं ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए किसानों को समृद्ध करना जरूरी है। रांची नगर निगम बनाएगा अपना पुस्तकालय। राजधानी रांची के नागा बाबा खटाल स्थित वेजिटेबल मार्केट के पास लग रहे जाम से सब्जी विक्रेताओं के साथ साथ आम लोगों को भी काफ़ी परेशानी होती है। उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए रांची नगर निगम ने नगर आयुक्त शशि रंजन और मेयर आशा लकड़ा ने वेजिटेबल मार्केट और नागा बाबा खटाल का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान सब्जी विक्रेताओं को निर्देश दिया गया कि अपने अपने आवंटित स्थलों पर ही अपनी दुकान लगाएं और अपने आसपास सफाई बनाए रखें। इसी दौरान महापौर आशा लकड़ा और नगर आयुक्त शशि रंजन कुमार ने नागा बाबा खटाल के आसपास निगम की जमीन का भी जायजा लिया, जहां पर आने वाले समय में एक पुस्तकालय बनाया जा सकेगा। मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता में पाकुड़ की टीम विजयी। मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का समापन समारोह रांची के मोराबादी मैदान में हुआ, जहां खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शिरकत की। रांची में खेले गए मैच में पाकुड़ टीम धनबाद टीम को हराकर विजयी हुई। प्रतियोगिता समापन के बाद सीएम ने खिलाड़ियों को सम्मानित कर उन्हें शुभकामनाएं दी। बता दें, झारखंड में खेल को बढ़ावा देने के लिए सरकार की ओर से आयोजित मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का गुरुवार को समापन हो गया।
समापन समारोह का आयोजन राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में हुआ। मोराबादी मैदान में आयोजित इस राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में dumka जोन की पाकुड़ टीम ने धनबाद जोन के धनबाद टीम को पाँच एक से हराकर जीत हासिल की। लालपुर थाना परिसर में आग लगने से 40 बाइक खाक। राजधानी Ranchi के लालपुर थाना परिसर में आग लग गई। यह आग थाना द्वारा जब्त किए गए वाहनों में लगी थी। गाड़ी में लगी आग काफ़ी तेजी के साथ थाना परिसर में फैल गई। इससे पूरे परिसर में थाना के कर्मियों के बीच अफरा तफरी मच गई। आग पर काबू पाने के लिए अग्निशमन विभाग के दस्ते को बुलाया गया। दमकल की टीम ने काफ़ी मकसद के बाद आग पर काबू पाया। इस अगलगी में जब्त किए गए 40 से ज़्यादा दोपहिया वाहन जलकर खाक हो गए। बता दें, राजधानी Ranchi के लालपुर थाना परिसर में रखे गए जब्त वाहनों में गुरुवार की शाम आग लग गई। पीएम मोदी का कोलकाता दौरा, सीएम हेमंत राष्ट्रीय गंगा परिषद में लेंगे हिस्सा। शुक्रवार को पीएम मोदी कोलकाता के दौरे पर रहेंगे। इस दौरान कई कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। यहां पर पीएम मोदी राष्ट्रीय गंगा परिषद की बैठक में हिस्सा लेंगे। बता दें, बैठक दोपहर साढ़े बारह बजे से शुरू होकर दो बजे तक जारी रहने की उम्मीद है। बैठक में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ कई राज्यों के सीएम या डिप्टी सीएम के शामिल होने की संभावना है। राष्ट्रीय गंगा परिषद की बैठक में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के शामिल होने की उम्मीद है। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से बैठक में डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव शामिल होंगे। तय कार्यक्रम के मुताबिक दोपहर दो बजे से लंच ब्रेक रखा गया है। नियुक्ति की मांग पर 10 दिनों से आंदोलनरत बीएससी कम्युनिटी हेल्थ के छात्र पूर्व की रघुवर दास ने भविष्य का ग्रामीण डॉक्टर कहकर जिन्हें सम्मान दिया था, उन्होंने आज संघर्ष की राह पकड़ ली है। बता दें, झारखंड सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा शुरू की गई बीएससी कम्युनिटी हेल्थ के पास आउट दो छात्र छात्राएं अपूर्व की घोषणा के अनुसार नियुक्ति की मांग कर रहे हैं। Ranchi में बीएससी कम्युनिटी हेल्थ छात्रों का धरना को लेकर बीएससी कम्युनिटी के पास आउट छात्र लोचन महतो ने बताया है कि हमारी कोर्स शुरुआत झारखंड सरकार ने 9 अगस्त 2017 को गजट प्रकाशित कर बीएससी कम्युनिटी हेल्थ की शुरुआत की। इस गजट संख्या के अनुसार झारखंड राज्य में त्रिवर्षीय बीएससी कम्युनिटी हेल्थ कोर्स का संचालन शुरू किया गया। श्री राम कथा के लिए सीएम हेमंत को दिया निमंत्रण। हरमू मैदान में 15 से 21 जनवरी तक श्री राम कथा ज्ञान यज्ञ सप्ताह के आयोजन में शामिल होने के लिए आयोजन समिति ने सीएम हेमंत सोरेन को निमंत्रण दिया है। गुरुवार को समिति के एक प्रतिनिधिमंडल ने सीएम से मुलाकात कर उन्हें श्री राम कथा में भाग लेने का आग्रह किया। बता दें, आयोजन समिति के मुख्य यजमान प्रेमचंद्र श्रीवास्तव एवं स्वागत समिति के धर्मेंद्र तिवारी ने उन्हें आयोजन के बारे में जानकारी दी। इस आयोजन के लिए हरमू मैदान में पाँच हजार दर्शकों के बैठने की व्यवस्था की जा रही है। पंद्रह जनवरी से प्रत्येक दिन दोपहर दो से संध्या छः बजे तक कथावाचक श्री राजन जी महाराज शहरवासियों को राम कथा सुनाएंगे।
जनता को भ्रमित कर रही हेमंत सोरेन सरकार। दीपक प्रकाश ने कहा है कि इस सरकार ने विधानसभा से उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति को पास करवाया। अब नौवीं अनुसूची के नाम पर जनता को इस मुद्दे पर दिग्भ्रमित किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि भाजपा की सरकार बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित नियोजन नीति बनाई थी, जिसे हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। अगर हेमंत सोरेन इस मुद्दे पर गंभीर होते तो इसे नौवीं अनुसूची में डालने के लिए केंद्र सरकार के पास नहीं भेजते। Jharkhand हाई कोर्ट की आपत्तियों को दूर करके इस नीति को पास कराते और उसे लागू करवाते। बता दें, दीपक प्रकाश ने यह भी कहा है कि राज्य में लूट मची है। सीओ कार्यालय से सचिवालय और धान तक लोग त्रस्त हैं। छत्तीसगढ़ के किस शराब माफिया के कारण झारखंड को राजस्व की हानि हुई, मुख्यमंत्री को यह बताना चाहिए। बैंकॉक में 800 किलोमीटर साइकिल यात्रा कर रांची लौटा साइक्लोपीडिया ग्रुप। साइक्लोपीडिया ग्रुप रांची के आठ सदस्य बैंकॉक में साइकिल अभियान के तहत करीब 800 किलोमीटर की दूरी तय कर हवाई मार्ग से गुरुवार को रांची लौटे। ग्रुप के चंद्रशेखर किंगर ने बताया है कि सफर के दौरान उनका स्थानीय लोगों ने गर्मजोशी से स्वागत किया। सफलतापूर्वक उन्होंने साइकिल यात्रा पूरी की और वापस लौटे। बहावलपुरी पंजाबी समाज ने इसकी सराहना भी की है। जन सहयोग से हर विपत्ति को अवसर में बदला Cm Hemant. झारखंड की हेमंत सरकार 29 दिसंबर 2022 को अपने कार्यकाल का तीसरा साल पूरा कर रही है। इस अवसर पर रांची के धुरवा स्थित प्रोजेक्ट भवन में समारोह आयोजित हुआ। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार गठन के बाद से इस सरकार ने कई उतार चढ़ाव देखे, कई आपदाएँ देखी। राज्य अलग होने के बाद किसी सरकार को इतनी चुनौतियां नहीं मिली थी, लेकिन जन सहयोग से हर विपत्ति को अवसर में बदला गया। इस सरकार की कोशिश है कि हर वर्ग के चेहरे पर खुशहाली आए। इसी मौके पर नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए की सौगात राज्यवासियों को दी है। इसके तहत किसानों को सीएम सुखाड़ राहत योजना, छात्रों को स्कॉलरशिप समेत कई पोर्टल भी लॉन्च किए गए हैं। गुमला में 20 हाथियों का झुंड मचा रहा उत्पात। छत्तीसगढ़ राज्य से गुमला के रायडीह प्रखंड में 20 हाथियों का झुंड घुसा है। इसमें तीन से चार बच्चा हाथी भी है। बीते पाँच दिनों से रायडीह ब्लॉक के गाँवों में ये हाथी घूम रहे हैं। गाँव में उत्पात मचा रहे हैं, फसल बर्बाद कर रहे हैं, साथ ही साथ घर भी तोड़ रहे हैं। गाँव के लोग डरे हुए हैं। गुरुवार को ऊपर खटंगा पंचायत के सोपो गाँव में पांचवें दिन भी जंगली हाथियों का उत्पात लगातार जारी है। बता दें, बुधवार रात्रि 20 जंगली हाथियों के झुंड ने चार किसानों के घर को ध्वस्त कर दिया है। पारा शिक्षक आकलन परीक्षा। सरकार की ओर से घोषित आकलन परीक्षा से हजारीबाग जिले के 15 प्रतिशत सहायक अध्यापक वंचित रह सकते हैं, चूँकि उनके शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों की जांच अब तक नहीं हो पाई है। वहीं 31 दिसंबर तक आकलन परीक्षा का फॉर्म भरने की तिथि सुनिश्चित है। ऐसे में महज शेष समय बचे हैं और यूनिवर्सिटी से जांच पूरी नहीं हो पाई है। बिना सर्टिफिकेट जांच के गूगल लिंक पर फॉर्म भरने के लिए सिस्को से साइट नहीं खुल रहे। बता दें, तीन माह से सर्टिफिकेट सत्यापन का काम चल रहा है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.